हेलो दोस्तों, यहाँ पर बिस्कोमान की रिक्वायरमेंट थी 275 पदों की, जिसको लेकर जो है Official Notification जो है वो जारी किया जा रहा है दोस्तों, जिसकी लेकर जो है बहुत सारे ऐसे लोगों का कमेंट्स आ रहे थे कि सर इसको कम एमटीएस को लेकर क्या योग्यता होंगी, डाटा एंट्री ऑपरेटर को लेकर क्या योग्यता होंगी, असिस्टेंट को लेकर क्या योग्यता होंगी। तो सारी बातों को मैं आपको इस संपूर्ण विश्लेषण जो है आपको इस वीडियो में बताऊँगा दोस्तों, और सैलरी सभी के क्या होंगे, क्वालिफिकेशंस क्या होंगे, उन सारी बातों को मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों, जो कि आप पूरा वीडियो देखिएगा तभी जाकर जो है आप कमेंट कीजिएगा, आपको कमेंट करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेंगे दोस्तों। तो पहले चलिए हम आपको संपूर्ण Official Website पर लेकर चलते हैं और कैसे जो है आप नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करेंगे वो बताते हैं। फिर नोटिफिकेशंस के जरिए जो आपको बताते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट की यहाँ पर आवश्यकता जो है वो लगने वाली है और क्या-क्या सैलरी है वो लगने वाली है, जो कि बिस्कोमान रिक्वायरमेंट है जो कि बिहार एंड झारखंड के लेकर जो यहाँ पर आए हैं वो लेकर मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आ गए हम बिस्कोमान की Official Website पे, जिसका फुल फॉर्म होता है Bihar state cooperative marketing union limited होता है। और बिहार का Official Website ये है, किसानों की शान है बिस्कोमान, जिसको लेकर जो है उसमें आपको रिक्वायरमेंट है डाटा एंट्री ऑपरेटर सहित बहुत सारे ऐसे पद हैं जो कि यहाँ पर जारी किए गए हैं, जिसको आप यहाँ पर रॉ में आप यहाँ पर देख रहे होंगे। यहाँ पर ये आपको अप्लाई करने का यहाँ पर लिंक जो है वो यहाँ पर दिया गया है, जो कि आपको कल से एक्टिवेट होगा, जिसको मैं यहाँ पर क्लिक करके भी बता देता हूँ आपके पूर्ण जानकारी। इससे पहले भी मैंने वीडियो में यहाँ पर आपको बताया था कि फॉर्म जो है भराना कल से यानी कि 2 सितंबर से आपको ये स्टार्ट हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट तिथि होंगी वो आपको 28 सितंबर होंगी। वहीं आपको मैं आपको बता दूं कि आपको पेमेंट करने की जो लास्ट तिथि होगी वो 30 सितंबर होगी और लिखित परीक्षा जो होंगे वो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में किए जाएंगे और रिटन एग्जाम में क्या-क्या पूछे जाएंगे उन सारी चीज़ों को मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। और अप्लाई करने का ये जो लिंक है ये आपको कल से जो है दोस्तों यहाँ पर शुरू हो जाएगा। तो मैं आपको पहले बता दूँ कि यहाँ पर लिंक जो है वो कैसे जो आपको स्टार्ट करने हैं, कैसे जो है आपको यहाँ पर नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करने हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पर रिक्वायरमेंट डाउनलोड का ऑप्शंस देख रहे हैं, इस पर जो है आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक नया इंटरफेस जो है वो ओपन होकर यहाँ पर आपको यहाँ पर इस पे जो है यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है नोटिफिकेशंस डाउनलोड करने के ऑप्शंस जो है वो आ जाएंगे यहाँ पर। जैसे कि आप देख रहे हैं कि click here to fill the online form finance cum account officer, range officer and junior engineer civil, assistant manager, IT officer, executive cum assistant, assistant godown manager, computer operator cum typist और सेल्स कम एमटीएस का यहाँ पर डाउनलोड करने का ये आपको पीडीएफ जो है लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, जिसको मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है। अगर आपने डाउनलोड करके नहीं रखा है तो अगर इसको पूरी जानकारी चाहते हैं तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए हम उस नोटिफिकेशंस को डाउनलोड किया, वहां पर जाकर जो है सारी चीज़ों को मैं आपको सारी संपूर्ण विश्लेषण जो है आपको इसमें हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पर बिस्कोमान की Official Notifications पे हम आ गए हैं, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि Bihar state cooperative market uni marketing union limited Biscomaun की ये आपको ऑफिशियल साइट है, जिसको लेकर जो है आपको यहाँ पर Biscomaun invites online application for candidate filling up vacancies को लेकर जो है आपको यहाँ पर जारी की गई है। तो पहले मैं बात बता दूं कि पहला नंबर जो यहाँ पर पोस्ट निकल कर आता है वो आपको फाइनेंस कम अकाउंट ऑफिसर के पोस्ट आते हैं। आप वीडियो को सही से पूर्ण तक देखिएगा, तब जाकर आप समझ पाइएगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स जो है, क्या क्या क्वालिफिकेशंस लेंगे, क्या पेमेंट हो गए, तब जाकर जो है आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है, क्योंकि फॉर्म फ़ी जो है बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, इसलिए जो है आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। फाइनेंस कम अकाउंट ऑफिसर के जो है आपको यहाँ पर टोटल एक पोस्ट है, जिसको लेकर जो है पच्चीस हज़ार पेमेंट जो है वो यहाँ पर मिलने वाली है दोस्तों। और वहीं अगर हम बात करते हैं एज की, तो एज जो है इक्कीस वर्ष से लेकर सैंतीस वर्ष दी गई है, जिसको लेकर जो है आपको यहाँ पर इसेंशियल है एमबीए का होना चाहिए डिग्री, या फिर पीजीडीएम का, या सीए का, या आईसीडब्ल्यूए का यहाँ पर डिग्री जो है वो होनी चाहिए। साथ ही साथ जो है डिजायरेबल में यानी कि कंप्यूटर ऑपरेशन का आपको डिग्री या फिर एक्सपीरियंस है या नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि डिजायरेबल में आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। और मैंडेटरी में यहाँ पर अवश्य ही चाहिए, जो कि applicant shall have at least three years of relevant experience, जो कि मैंडेटरी में यह आपको अवश्य ही फाइनेंस कम अकाउंट ऑफिसर के पोस्ट के लिए जो है आपको इस योग्यता के लिए जो है इसमें तीन साल का आपको एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पर मांगा जा रहा है दोस्तों। अब हम बात करते हैं दूसरी नंबर की रेंज कम मार्केटिंग ऑफिसर की, जो कि आपको यहाँ पर टोटल बीस पोस्ट दी गई है, जिसकी अगर सैलरी की अगर हम बात करें तो सैलरी जो है आपको ट्वेंटी थाउजेंड मिलने वाली, यानी कि बीस हज़ार रुपये जो है वो मिलने वाली है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं उम्र सीमा की, तो वो जो है आपको 21 वर्ष से लेकर जो है सैंतीस वर्ष तक दी गई है। साथ ही साथ अगर इसकी डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें तो बैचलर डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी का आपका होना अनिवार्य है, और साथ ही साथ ग्रेजुएशन जो है फाइनल ईयर के यहाँ पर होना अनिवार्य है। साथ ही साथ अगर आप फाइनल ईयर में हैं, जस्ट अभी पास किए हैं, तब भी जाकर जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं डिजायरेबल, यहाँ पर कंप्यूटर का भी जो है सिस्टम, कंप्यूटर का नॉलेज भी होना पर ज़रूरी है, लेकिन डिजायरेबल में कोई उतनी आवश्यकता की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ती है। बट जो है यहाँ पर प्रीफरेंस जो है एमबीए और पीजीडीएम वाले और बीएससी एग्रीकल्चर वाले के लिए जो है आपको इस पोस्ट में यहाँ पर आपको प्रीफरेंस जो है वो यहाँ पर दिया जा रहा है। अब हम बात करते हैं जूनियर इंजीनियर सिविल की हम बात कर लेते हैं, जिसकी दो पोस्ट है और सैलरी की अगर हम बात करें तो वो पंद्रह हज़ार है, और यहाँ पर उम्र सीमा जो है सेम रखी गई है। और आपको जो है डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे तो सिविल इंजीनियर में आपका डिप्लोमा होना बहुत ही ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं असिस्टेंट मैनेजर आईटी की, तो उसकी दो पोस्ट है, पेमेंट आपको पंद्रह हज़ार मिलने वाले हैं, और इसेंशियल में आपको डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको बीसीए होना बहुत ही अनिवार्य है। अब हम बात करते हैं ऑफिसर कम ऑफिसर एग्जीक्यूटिव कम असिस्टेंट की अगर हम बात करें तो वो 10 पोस्ट दी गई है, जिसकी पेमेंट जो है पंद्रह हज़ार है और उम्र सीमा जो है वो सेम है। और साथ ही साथ हम बात करें डॉक्यूमेंट्स की तो वो जो है आपको किसी भी यूनिवर्सिटी का बैचलर डिग्री जो है वो होना अनिवार्य है, ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है। और साथ ही साथ जो है आपको टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट जो है हिंदी में और 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होना बहुत ही अनिवार्य है। साथ ही साथ जो है आपको एमएस ऑफिस का नॉलेज, साथ ही साथ कंप्यूटर का नॉलेज भी होना यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है। तब जाकर जो है आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कीजिएगा, अन्यथा नहीं कीजिएगा, वो नहीं तो आपका पैसा जो है यहाँ पर फंस जाएगा। क्योंकि बार बार कह रहे हैं कि यहाँ पर जो पेमेंट जो है यहाँ पर आपकी जो फ़ी जो रखी गई है वो बहुत ही ज़्यादा है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं छठे नंबर अकाउंट असिस्टेंट की, तो इसकी पाँच पोस्ट है जो कि आपको पंद्रह हज़ार सैलरीज है वो मिलने वाली है। आपकी उम्र सीमा सेम है और इसमें जो है आपको बीकॉम होना बहुत ही अनिवार्य है। साथ ही साथ जो है कंप्यूटर का नॉलेज जो है वो डीसीए होना अनिवार्य है और एमएस ऑफिस का जानकारी होना तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर इसेंशियल दी गई है। और किसी भी क्षेत्र में आप कंप्यूटर का नॉलेज रखते हैं, एक्सपीरियंस है, तो उस लोग को जो है, उन छात्रों को जो है यहाँ पर प्राथमिकता पहले दी जाएगी। अब हम बात करते हैं असिस्टेंट गोदाम मैनेजर की, तो उसकी जो है यहाँ पर अट्ठासी पोस्ट दी गई है, जो कि यहाँ पर पेमेंट जो है आपको पंद्रह हज़ार मिलने वाले हैं। और एज की हम बात करें तो इक्कीस वर्ष से लेकर सैंतीस वर्ष दी गई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आपको जो है यहाँ पर केमिस्ट्री ऑनर्स ग्रेजुएट होना चाहिए, यानी कि केमिस्ट्री में आपका ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन जो है वो होना यहाँ पर अनिवार्य है। और साथ ही साथ जो है आपको मैंडेटरी यानी कि डीसीए का यानी कि कंप्यूटर नॉलेज भी जो है यहाँ पर होना बहुत ही अनिवार्य यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। साथ ही साथ हम बात करते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर की, तो उसकी जो है यहाँ पर पाँच पोस्ट दी गई है और बारह हज़ार सैलरी जो है वो मिलने वाली है यहाँ पर दोस्तों, जिसको लेकर जो है आपको यहाँ पर बैचलर डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में वो होना यहाँ पर अनिवार्य दिया गया है, जिसको लेकर जो है आपको यहाँ पर कोई भी ऐसी जानकारियाँ जो है वो यहाँ पर पूर्ण रूप से नहीं दिखाई जा रही है, जिसको लेकर जो है हालांकि बात किया जाए तो ये ट्वेल्थ पास पर ही होंगी। और बैचलर डिग्री की अगर हम बात करते हैं तो वो आपका अगर ग्रेजुएशन है तो वो ज़्यादा यहाँ पर प्राथमिकता यहाँ पर देने की संभावना है। और मैंडेटरी में आपको एमएस ऑफिस का नॉलेज होना चाहिए, साथ ही साथ डीसीए का सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पर होना अनिवार्य है। साथ ही साथ जो है आपको तीस का हिंदी में टाइपिंग और पैंतीस का इंग्लिश में टाइपिंग होना बहुत ही अनिवार्य है, तब जाकर जो है आप यहाँ पर फॉर्म भरिएगा, अन्यथा जो है आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेल्स कम एमटीएस की। अगर हम बात करें तो एमटीएस के लिए जो है यहाँ पर रिक्वायरमेंट जो है वो यहाँ पर दी गई है, जिसको लेकर जो है 142 पोस्ट है और 12000 पेमेंट जो है वो यहाँ पर मिलने वाली है दोस्तों। जिसकी उम्र सीमा की बात करें तो ये जो है आपको 18 वर्ष से लेकर जो है सैंतीस वर्ष एज जो है वो यहाँ पर रखा गया है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशंस की मांग की जा रही है वो टेन प्लस टू है, यानी कि ट्वेल्थ पर है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें दोस्तों तो इसमें और कुछ ज़्यादा नहीं है, ट्वेल्थ पास है तब जाकर जो है आप यहाँ पर फिलअप कीजिएगा, अन्यथा आप यहाँ पर मत कीजिएगा।
अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन जो है आपको एग्ज़ाम प्लस इंटरव्यू के आधार पर जो है यहाँ पर आपको लिए जाएंगे, जिसको लेकर जो है मैं आपको सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर बता दूँ कि ये जो सिलेक्शन होगा ये आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के यानी कि संविदा बेसिस के आधार पर मात्र दो सालों के लिए जो है यहाँ पर जारी किया जा रहा है। दो साल बाद जो है आपको रेगुलर भी कर सकता है या फिर वहाँ से एक्सटेंड भी किया जा सकता है। और इंटरव्यू का जो प्रोसेस होंगे वो आपको बिस्कोमान ही कंडक्ट करेंगे, बिस्कोमान ही वहाँ पर एग्ज़ाम लेंगे और बिस्कोमान ही जो है वहाँ पर आपको इंटरव्यू की प्रक्रिया को स्टार्ट करेंगे। और starting date, closing date form का ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी बात है कि एज रिलैक्सेशंस जो किसी भी डिपार्टमेंट में होती है वो एज रिलैक्सेशंस जो है वो यहाँ पर आपको दी गई हैं। और आपको सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपको अकाउंट ऑफिसर के लिए, रेंज ऑफिसर कम मार्केटिंग के लिए, असिस्टेंट गोदाम मैनेजर के लिए, अकाउंट असिस्टेंट के लिए, असिस्टेंट मैनेजर आईटी जूनियर के लिए और एमटीएस के लिए जो है आपको यहाँ पर दो भागों में बांटा गया है। पहला तो आपको दिया गया है कि रिटन एग्ज़ाम होंगे वो आपको ऑफलाइन मोड से होंगे, सीबीटी के माध्यम से यहाँ पर नहीं लिए जाएंगे। दूसरा जो है पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा। रिटन एग्ज़ाम में आपको यहाँ पर पूछे जाएंगे क्वेश्चंस इंग्लिश लैंग्वेज से 25 नंबर के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 25 नंबर, रीजनिंग एबिलिटी से 25 और जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर नॉलेज से 25 पूछे जाएंगे, जो कि आपको टोटल जो है 100 नंबर का एग्जाम होगा, जिसके ड्यूरेशंस होंगे 60 मिनट, यानी कि एक घंटे का जो है आपका एग्जाम लिया जाएगा। और साथ ही साथ जो है प्रत्येक क्वेश्चंस के लिए जो है आपको 0.25 मार्क्स जो है कटिंग यहाँ पर होंगे, यानी कि यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी जो है, कट ऑफ मार्क भी जो है वो दिए गए हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे नंबर अकाउंट ऑफिसर की, range officer cum marketing officer, assistant godown manager, account assistant, assistant IT junior और सेल्स कम एमटीएस की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो दूसरी नंबर जो है आपको आ, दूसरे पोस्ट जो यहाँ पर आते हैं office executive cum assistant computer operator के लिए जो है यहाँ पर तीन प्रकार से जो है सिलेक्शन प्रोसेस दिए गए हैं। पहला तो रिटन एग्जाम, दूसरा टाइपिंग टेस्ट और तीसरा जो है पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से जो है आपको यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस किया जाएगा, जिसको लेकर जो है आपको यहाँ पर दोनों जो है सेम दिए गए हैं रिटन एग्ज़ाम में। और दूसरी नंबर अगर हम बात कर लेते हैं तो ये जो है आपको यहाँ पर एक घंटे के एग्ज़ाम होंगे, कट ऑफ मार्क्स जो है वो यहाँ पर आपको लगेंगे, कट ऑफ मार्क्स यहाँ पर दिए गए हैं जो कि एक गलत के लिए जो है आपको यहाँ पर वो 0.25 मार्क्स जो है यहाँ पर आपको क्षति भी पहुंच सकती है। और फ़ी की अगर हम बात करते हैं तो एस सी, एस टी और फीमेल और पी डब्ल्यू के डी के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पर आपको फ़ी लगेंगे और एक हज़ार रुपये जो है जनरल कैटेगरी सहित जो B C one, B C two यानी कि ओ बी सी के लिए जो है एक हज़ार रुपये फ़ी जो है वो यहाँ पर आपको रखे गए हैं, जिसकी इम्पोर्टेंट जानकारियाँ थी जिसको मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया। ज़्यादा डिटेल में आपको जाना है तो इस नोटिफिकेशंस को आप मेरे टेलीग्राम से जो है डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका मैंने ऑफिशियल टेलीग्राम लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है। आप वहां से जाकर जो है उस लिंक के जरिए डायरेक्ट इस नोटिफिकेशंस को भी आप प्राप्त कर सकते हैं। चलिए हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।